कहा जाता है कि छोटे बच्चे एक पौधे की तरह होते हैं। अगर बचपन में उन्हें जिस दिशा में ले जाया गया, आगे चलकर वो उसी दिशा में जाते हैं। अगर उनसे आप बुरा काम कराते हैं, बुरा काम सिखाते हैं उन्हें, तो बुरी दिशा में आगे जाएंगे और अच्छा काम सिखाते हैं तो अच्छे दिशा में वो आगे जाएंगे। समाज में बैठे कुछ ऐसे लोग इन बच्चों का फ़ायदा उठाते हैं और उन्हें अपने अपने हिसाब से वो आगे बढ़ाते हैं। तो आज की हमारी खबर छत्तीसगढ़ राज्य के रायपुर जिले की घटना है, सच्ची घटना। एक तेरह साल की मासूम बच्ची है। इस तेरह साल की मासूम बच्ची के साथ उसी के गांव के रहने वाले कुछ दरिंदों ने ऐसा काम किया कि आज वो नासूर बन चुके हैं। वो सभी जेल की सलाखों के पीछे पहुंच चुके हैं। दरअसल हुआ कुछ ऐसा, अगस्त 2022 की ये घटना है, इसी साल की घटना। एक लड़की अपने ही गांव के एक दुकान से बाहर निकलती है और निकलकर वो चल रही होती है। जाते जाते अचानक वो गिर जाती है। पास में एक महिला बैठी होती है, वो ये सब कुछ देख रही होती है। तो उसे लगा कि हो सकता है कि धूप बहुत ज़्यादा है, तो धूप से शायद उसे कमज़ोरी आ गई, चक्कर आ गया, इसलिए वो गिर गई। वो उसे उठाती है, उसके परिवार को सूचना देती है। परिवार के लोग आते हैं, माता-पिता उस बच्ची के, और उसे ले जाते हैं घर पे। और पहले तो उस दुकान वाले से पूछते हैं जाके कि भाई ऐसा क्या हुआ था कि अचानक वो गिर गई। दुकान वाला कहता है कि हो सकता है कि मतलब बीमार हो या फिर कमज़ोरी आ गई हो। वो किसी तरह से बात को टाल देता है। बच्ची के पिता उसे घर ले जाते हैं, लेकिन जब वो उसे होश नहीं आता, वो बेहोश हो जाती है, तो उसे आनन फानन में डॉक्टर के पास ले जाया जाता है। डॉक्टर चेकअप करते हैं और डॉक्टर जो कहते हैं उसके बाद बच्ची के माँ-बाप के पैरों के नीचे से ज़मीन खिसक जाती है। डॉक्टर कहते हैं कि आपकी बेटी के साथ रेप हुआ है। अब हो ना हो उनका शक उसी दुकानदार के ऊपर जाता है। वो पहुंचते हैं पुलिस थाने में, वहां जाकर शिकायत दर्ज करवाते हैं बंदाया बाजार थाने में। वहां पर जब ये पूछा जाता है कि आपको किसी के ऊपर शक है, तो उसी दुकानदार जिसका नाम रमेश बताया जा रहा है, सैंतालीस साल का वो आदमी था, उसके खिलाफ वो बताते हैं कि उसी के दुकान से बाहर निकली थी, उसके साथ कुछ उसके बाद ऐसा हुआ। पुलिस जाती है, रमेश को उठा के लाती है और रमेश से जब सख्ती से पूछताछ करती है पुलिस, तो वो टूट जाता है। वो कहता है कि साहब, ना सिर्फ मैं बल्कि गांव का ही एक और कंजू राम नाम का व्यक्ति है, छिहत्तर साल का, उसने इस बच्ची को सबसे पहले दस रुपये का लालच देकर इसके साथ गलत काम किया और उसके बाद जब वो करता रहा और जब मुझे मौका मिला तो मैंने भी दस रुपया देकर इसके साथ यही काम किया। और ये कोई सिलसिला आज से नहीं चल रहा है, बल्कि ये सिलसिला करीब महीनों से चल रहा है। उसके बाद पुलिस इन दोनों ही आरोपियों की ठुकाई करती है और इन्हें पॉक्सो एक्ट के तहत इन्हें अंदर किया जाता है। इनके खिलाफ कड़ी कार्रवाई की जा रही है। लेकिन बड़ा अचरज होता है जान के कि छिहत्तर साल का आदमी, सैंतालीस साल, साल का आदमी एक तेरह साल की बच्ची के साथ, और भी उसी गांव की बच्ची के साथ इस तरह की हैवानियत को अंजाम देता है कि दस रुपए के लालच में उस बच्ची के साथ इतना गलत काम करता है। सोचिए अगर वो महिला जो उस वक्त उस दुकान के सामने बैठी थी, अगर उस वक्त वो वहाँ पर बैठी नहीं होती तो शायद ये भी नहीं पता लगाया जा सकता था कि इसके साथ हुआ क्या है, या फिर ये वहाँ पर जिस तरह सही समय पे उसे अस्पताल भी ले जाया गया तो सही समय पर वो अस्पताल भी पहुँच पाती कि नहीं पहुँच पाती। और ऐसे आरोपी आराम से ऐसे कृत्यों को अंजाम देने के बाद भी बच जाते हैं और किसी और टारगेट को अपना निशाना बनाते हैं। तो फिलहाल बच्ची की हालत अभी स्थिर बताई जा रही है, बच्ची बहुत जल्दी ठीक भी हो गई और अपने घर आ गई, लेकिन इन दो आरोपियों को लेकर पूरे गांव में कहीं ना कहीं विरोध प्रदर्शन भी देखने को मिला और इन दोनों को बहिष्कृत करने की मांग की जाने लगी। फिलहाल ये दोनों आरोपी जो कांजूराम और रमेश नाम का आदमी है, इन दोनों को फिलहाल जेल भेज दिया गया है और वहाँ पर इनकी जमकर खातिरदारी भी पहले हुई या वहाँ पर ये अपनी सज़ा काट रहे हैं। लेकिन कहीं ना कहीं ऐसी घटनाओं को देखकर हर कोई आसपास के लोगों पर इस तरह से जो भरोसा करते हैं, तो भरोसा तो बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। हम ये नहीं कह रहे हैं कि हर इंसान ऐसा होता है, लेकिन कम से कम आपको अपने परिवार को लेकर, अपने बच्चों को लेकर ख़ासतौर से बहुत सतर्क होना चाहिए, क्योंकि आज के मौजूदा वक्त में जिस तरह से ऐसी ऐसी जघन्य घटनाएं देखने को मिलती हैं, वाकई में हर किसी से भरोसा उठता ही जा रहा है। तो फिलहाल इस खतरनाक खबर के बारे में आपका क्या कहना है? ऐसे लोगों को कैसी सज़ा मिलनी चाहिए या फिर इन लोगों के साथ वाकई में करना क्या चाहिए, ज़रूर बताइएगा। और देखते रहिए आप अलबेली दुनिया, क्योंकि आपको यहाँ पर हम सच्ची घटना से आधारित खबरें रोज़ाना सुनाया करते हैं। तो मिलते हैं आपको कल एक और खबर में ऐसे ही। नमस्कार।